नमस्कार क्या होते हैं यह इस तरीके की टर्म्स जब अब्जेक्टिव क्वेशन्स में पूछे जाते हैं तो हमें बहुत मुश्किल होती है जबकि यह बहुत इंट्रस्टिंग हो सकती अगर हम इसे शोले मुवी की तरीके से देखने की कोशिश करें मैंने आपको कहा न डर्मा में इस पर बेस्ट क्वेशन्स खुब पूछे जाते हैं और इसको हम याद कर सकते हैं शोले मुवी के अमिताब बच्चन और धर्मिंदर की दोस्ती की रूप में इनमें दोस्ती किस तरीके से डिवलप होती है आप देखेंगे इस्टेफाइलो कोकाई के रूप में अमिताब बच्चन को जबकि ग्रूप A स्टेप्टो-कोकाई की रूप में आप धर्मिंदर की कल्पना कर सकते हैं इसमें इन दोनों की दोस्ती की जैसे हम स्टूरी देखते हैं शोले बुवी में वैसे ही हमारे body में infection भी करते समय Staphylococcus aureus और gas Group A Steptokokai एक साथ काम करते हैं फिर आप सोच रहोंगे बाकी सारे कलाकारों का क्या role है बाकी सारे combinations को कैसे याद कर सकते हैं तो जो गबर है न इसको हम अपनी body समझ सकते हैं जैसे ये धर्मेंदर और अमिता बच्चन गबर को मारने के लिए आते हैं ऐसे ही gas और staphylococcus aureus हमें मारने के लिए आते हैं इसके लामा कुछ और भी कहानी हम यहाँ पर सोच सकते हैं जैसे एक girlfriend होती है अमिता बच्चन की कौन होती है उनका भी यहाँ पर image देख सकते हैं और दूसरी girlfriend हम धर्मेंदर की देख सकते हैं तो धर्मेंदर की जो girlfriend है वो हमामाली नहीं है और वैसे ही यहाँ पर देख सकते हैं अमिता बच्चन की girlfriend के रुपे जया बच्चन को हम देख सकते हैं इस बात को कहने का मतलब क्या है अभी मैं आपको अब पुरी की पुरी स्टोरी ओपन करने की कोशिश करूँगा। देखते हैं आपर लिख करके मैंने आप से कहा धरमेंद्र और अभिताब मिलकर के काम करते हैं तमाम तरीके के diseases ये दोनों ही मिलकर के काम करते हैं अब इसमें थोड़ा सा और specific हो करके चलें तो हम देखेंगे कि हमारे microbiology के term के हिसाब से ये क्या है अभिताब कौन है ये है staff ज हम इसी के साथ ही देखेंगे कुछ infection ऐसे होते हैं जो exclusively ये कर रहा होता है, धर्मिंद्र कर रहा होता है, धर्मिंद्र मतलब क्या, गैस कर रहा होता है, ग्रुप A, स्ट्रिप्टोकोकाई कर रहा होता है, इसमें एक्जाम्पल हम से पूछा जाता है, इसके बारे में हम अभी थोड़े देर में आपके साथ डिसकस करेंगे, डर्मा में इस पर बेस्ट कुछा जाता है, इसका कॉजटिव एजन्ट कैसा है, इस पर इमेज बेस्ट कुछे जाते रहें, इसलिए जरूरी है, ऐसे ही जब हम देखेंगे, स्टेफाइलो कोकस औरियस के लिवल पर, तो वहाँ पर पूछा जाता है कौन सा ऐसा डिजीज है, जो एक्स्क्लूसिवली स्टेफाइलो कोकस के द्वारा होगा, माबलो में, स्टेफ औरियस ही होता है, उस दोरान आप गैस का नाम नहीं लेंगे, हाला कि अधिकतर माबलो में, स्किन के इंफेक्शन में दोनों के नाम आते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं, जहाँ पर इराइस सेपलास का, जैसे मैंने भी कोई एक्जांपल लिया, वैसे मैं यहाँ पर एक्जांपल ले रहाँ, इंफेक्टिव इंडोकारडाइटिस की जब हम बात करेंगे, तो एक्सक्लोसिवली हम देखेंगे, वहाँ पर इस्टेफालो कोकस और यहीं का नाम आएगा, यहीं पर देखें, सब एक्जूट बैक्टिरियल इंडोकारडाइटिस की बारे में जब पूछा जाएगा, तो शोली की स्टोरी यहाँ पर हमारे सामने आ जाती, देखें, यहाँ पर अमिताप बच्चन को ले करके मैंने कहा, इंफेक्टिव इंडोकारडाइटिस और यह एक्जूट बैक्टिरियल इंडोकारडाइटिस का मामला होता है, यह सारे कॉश्चन के रुप में पूछा जाता है, यह एक्जूट बैक्टिरियल इंडोकारडाइटिस का मामला होता है, यहीं पर देखें अब सवाल आता है धर्मिंदर और अमिताब की गल्फरेंड का तो आप यहीं पर सोचने की कोशिश करें अमिताब की गल्फरेंड का नाम क्या रहा है मुवीज में कौन है वो तो वो है जया बच्चन और वहीं धर्मिंदर की गल्फरेंड का नाम क्या रहता हैं staff की girlfriend का नाम यहां पर हम ले सकते हैं उसी group में staff epidermidis, staphylococcus epidermidis का इस बात को कहने का मतलब क्या अगर इस story की रूप में याद कर ले तो क्या फायदा मिलेगा अभी मैं आपको बताने वाला हूँ वहीं आप देखें हमामालिनी को तो वो actual में gas के group का ही एक member होता है जो यहां पर हमामालिनी के जैसा समझा जा सकता है जिसके रूप में हम streptococcus viridens का नाम याद कर सकते हैं अच्छा तो यहां पर क्या हुआ इन दोनों की girlfriend girlfriend मतलब जया बच्चन जो staphylococcus epidermidis के रूप में हमामालिनी जो उसके रूप में आप streptococcus viridens का नाम यहां पर याद कर सकते हैं यह दोनों ही कमजोर हैं चुकि आप कह सकता है फिजकली यह उतनी मजबूत नहीं है यानि जो जया बच्चन होती और हमामालिनी होती वो उतनी उस मुवी में उतनी फाइटर तो हो नहीं सकती क्योंकि वो गर्ल है वैसे आप यह कह सकते हैं यह जो दोनों के ग्रूप से एक एक जो मेंबर्स लिये गए हैं कौन से एक staphylococcus epidermidis आपको पता है नारमल कमिंसल होता है जब immunity कमजोर हो जाती है तब staff epidermidis के मामले हम सब acute bacterial endocarditis के रूप में देख सकते हैं तो यह इस रूप में याद किया जा सकता है कि थोड़े कमजोर होते हैं epidermidis हो चाहे steptococcus में हम viridens का जो नाम देखते है steptococcus viridens वो किस में आता है alpha hemolytic group में आता है याद है ना अब ही आके चल करके उन सारी चीजों पर बात होगा चीज़ें एक एक आपको याद रहने चाहिए point wise याद रहना चाहिए तो आप देखें यह चुकि यह दोनों ही ladies कमजोर मानी जा सकती एक तरह के से female उतनी fighter नहीं होती है तो इन दोनों के गरूप में जो staff का एक member ले लिया या strap का एक member ले लिया यह क्या करते हैं यह sub-acute bacterial endocarditis cause कराते हैं यह दोनों ही example पूछे जाते रहे हैं aims जैसे exams में इसके examples लिये गए हैं sub-acute bacterial endocarditis किसकी वज़ा से होता और उसमें भी duration को decode करना हो तब तो यह जो हमने इनकी girlfriend के रूप में इनका नाम लिया वो बहुत जरूरी हो जाता है जैसे sub-acute bacterial endocarditis less than 12 months का मामला है तो वो staff की ही girlfriend होगी staff की ही girlfriend हो सकती है जो उससे पहले आ जाएगी बतब यह वैसे तो क्या होता है जल्दी से जल्दी कौन पहुँचता है staff aureus पहुँचता है और थोड़ा उससे लेट कौन हो सकता है उसी की तो girlfriend हो सकती है यानि staff aureus जो होता acute bacterial endocarditis कॉस करता है और अगर पूछा जाए कि less than 12 month यानि उससे थोड़ा सा लेट होगा तो staff epidermitis का नाम ले सकता है और अगर एक साल से जादा का time हो गया और उससमें bacterial endocarditis हो रहा है तो उसमें किसका example लेंगे तो उसमें हम धर्मेंदी की girlfriend का नाम लेंगे यानि streptococcus viridens का नाम लेंगे ये बात आपके दिमाग में रहना चाहिए तो अगर less than 12 month की बात है तो आप staff epidermitis की बात करेंगे sub acute bacterial endocarditis में और more than 12 month की बात हो उस समय streptococcus viridens की बात करेंगे ये सारी चीजें हम से exam में पूछी गई है इसलिए मैंने शोले की story की रूप में इस चीज़ को आपके सामने रखने की कोशिश किया है यहाँ पर देखें जिस तरीके से आप देखेंगे ये जयाबच्चन को जयाबच्चन और अमिताबच्चन दोनों पास-पास हैं आप समझ सकते हैं दोनों के पास-पास का मामला है तो अगर एक cute मामला है bacterial endocarditis का तो यह इसके साथ होगा अगर थोड़ा लेट हुआ है लेकिन एक साल से पहले-पहले का मामला है तो वो इसकी वज़ा से होगा कौन है ये staphylococcus epidermitis है कैसे पता करेंगे वो सारी चीज़े आगे हम discuss करेंगे और अगर एक साल से बाद का मामला है तो हमामाले नी जी कौन है ये staphylococcus viridens है तो आप इस रूप में जब याद करेंगे तो objective questions को solve कर पाना आसान हो जाता है तो इस तरीके से bacterial endocarditis के मामले में हम ये याद रहे और staphylococcus aureus जो होगा वो acute मामले में involved होता है अब हम पूरी तोर पर बात करने वाले हैं staphylococcus aureus के द्वारा होने वाले diseases को ये एक्चलों मिल जूलकर कि इतने सारे नाम आते हैं कि इसको बिना story बनाए हम याद कर ही नहीं सकते हैं चलते हैं बात totally exclusively staphylococcus के level पर करते हैं तो जो toxic shock syndrome है ये किसके द्वारा किया जाता है इस पर बात हो चुकी है staphylococcus aureus कुछ toxic shock syndrome toxins release करता है और इसके लिए मैंने आपको बताया था आम तोर पर menstruating female के hyzen no maintain किया जाने की वज़ा से उनके pad पर उनके genitalia में staphylococcus aureus की colony होती हाला कि जो toxic shock syndrome का मामला है ऐसे मामले में gas का भी रोल होता है group a streptocococcus pyogenes जो से कहते हैं उसका भी रोल होता है तो menstrual hygiene maintain न कर पाने की वज़ा से genitalia के आज पास colony बढ़ जाती है और वहां से toxins release करके वो blood के blood में आ जाती है और blood में आने के बाद वो body में circulate होती body में circulate होने के बाद वो shock की condition produce करती है यही बात हम यहाँ पर discuss कर रहा है तो toxic shock syndrome की जब बात आती है तो इसमें gas का रोल होता है group a streptocococcus का रोल होता है staff aureus का तो होता ही है history में clinical history में menstruating female का आपको दिया जाएगा कहानी जिसमें toxins release होता है जिसके कारण acute febrile illness होगा disseminated macular erodomatous eruption पहले हम बात कर चुके हैं palmoplanter scaling होगा mental confusion होगा diarrhea, hypertension, pharyngitis यह complex conditions के साथ female present करती है इस पर बात पहले हो चुका इसलिए हम अब यहाँ पर इतना जादा उस पर discuss नहीं करेंगे अब इसके आगे की कहानी पर चलते हैं जो बहुत हद तक skin में hair follicle के आज पास होता है जिसको लेकर के हम कलपना कर सकते हैं केवल और केवल staphylococcus के role को देखने के लिए देखें मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पर बहुत सारे मिल करके काम कर रहे हैं जिसमें दो बहुत तगड़े वाले दोस्त हैं गैस और स्टेफालो कोकस को मैंने आपसे कहा कि इसको थोड़े जगों पर हम देखते हैं exclusively यही काम करता है ऐसे देखें exclusively यह कुछ जगों प के लेवल पर जो infections होते हैं वो इस्टेफालो कोकस औरियस की वजह से होते हैं वहाँ पर आप देखेंगे folliculitis उसके बाद फ्योरंकल की बारे में देखेंगे उसके बाद आप कार्वंकल्स के बारे में देखते हैं हमसे वाईवा में पूछा जाता है डर्मा में भी पूछ सबकिट्विनिस लेवल पर अगर उसका involvement थोड़ा deeper layer तक हो जाए और थोड़ा सा base जो है जो उसका margin से थोड़ा सा बड़ा हो जाए और erodmatis उसका margin हो मेरी बात समझ पा रहा है अगर मैं इसको hair follicle के रूप में देखूं hair follicle के रूप में देखूं तो hair follicle से थोड़ा सा deeper level पर hair follicle से थोड़ा सा नीचे के level तक इसका infection हो और ये side wise भी थोड़ा सा extension दर्शा है erodmatis infection दर्शा है तो वो painful condition हो जाती है जो furancles के रूप में देखी जाती है और इसी तरीके से कई सारे follicles अगर involved हो गया है कई सारे hair follicles क base पर इस तरीके से extensive infections हो रहा जो deeper भी है तो उसको extensive informations के pattern जिसमें multiple furancles involved हो रहे होंगे तो उनको carbuncles कहते हैं तो ऐसे मामलों में patient को pain होता है तो चलते हैं देखते हैं यहाँ पर furancle, carbuncle और folliculitis के मामले को सबसे पहले हम यहाँ पर image में ही देख लेते हैं follicular pyodermaids के मामले मे जिसमें हम folliculitis की बात करें तो यहाँ पर केवल और केवल hair follicles involved होती है ज्यादा मुश्किल नहीं होता है यह condition लेकिन इससे ज्यादा मुश्किल होता है painful condition होती है ऐसे boils जिनका common name होता है उनके बारे में बात करने जो furancles होते हैं उसमें hair follicle और hair follicle के आस पास की area में inflammation होता ह यहाँ पर extension देखने को मिलता है इसके अलावा नीचे की और यह जो subcutaneous tissue होता है वो भी यहाँ पर involved होता है तो subcutaneous tissue तक furancles का involvement और extensive, comparatively extensive involvement होता है अगर आप folliculitis से इसके तुलना करें कारबंकल के level पर देखें तो यहाँ पर multiple furancles की बात कही जाती है आप देखें deep seated यहाँ पर infection है और multiple furancles का combination जो कारबंकल के रूप में खाजाता है यह ज़्यादा painful होगा जाहर से बात है furancles ज़्यादा extension है और कारबंकल को याद करना होता है जिसरे कारबन की chain होती है आप इसे डर्मा में इस तरीके की case presentation पूछी जाती है, तो आप देखें, ये कहां कहां involved करेगा और कैसे होगा, furancle की बात देखें, तो localized infections में ही ये deep-seated furancles होते हैं, जो inflammatory nodules बनाते हैं, और hair follicle के around, आप एक erythmatis extension भी देखेंगे, और ये एक abscess के रूप में evolve कर जाता है, कार्बंकल्स की बात करें, तो ये जादा extensive होगा, deeper वैसा ही होगा, और ये multiple furancles के fusion से बनता है, यहां separation होता है, और इसमें multiple sieve-like opening आपको देखने को मिलेगे, क्योंकि बहुत सारे level पर hair follicles involved हों, तो multiple sieve-like opening देखने को मिलेगा, इनके sides क्या होते हैं, तो ये nap of neck, back या thigh के reason में जहां पर immunity कमजोर हो जाती, उन लोगों में इस तरीके के infections के देखने के chances मिलते हैं, इसके बाद अब हम लोग देखने की कोशिश करेंगे, किस तरीके से हम से question पूछा जागा, जो exclusively gas के द्वारा होगा, या exclusively staff के द्वारा होगा, इस तरीके के question पर चलते हैं, देखते हैं, यहां पर neat में question पूछा गया है, staphylococcal infection causes all disease except, तो आपको पता है, impetigo, impetigo के बारे में पिछले lecture में डिसकस किया है, वहां पर staff और streptococcus pyogenes, जिसे हम gas कहते हैं, दोनों मिल करके यह infection cause कराते हैं, वहीं एक थाइबा, एक थाइबा के बारे मैंने आपको बताया था, वो impetigo का deeper extension होता है, जैसे अभी मैंने आपको का folliculitis का deeper extension आप क्या सकते हैं, फ्यूर अंकल को, वैसे ही आप याद करने के लिए ऐसे समझ सकते हैं, impetigo का deeper extension एक थाइमा होता है, पिछले lecture में आप इस चुछ को पढ़ चुके हैं, तो जो impetigo होता है, उसका deeper extension एक थाइमा होता है इसमें भी दोनों ही दोस्त involved होते हैं, दोनों ही दोस्त मतलब क्या शोले की जोड़ी, गैस और स्टाफ और इसकी जोड़ी यहाँ पर involved होती है, इसके लावा स्केल्डर्ड स्किन सिंड्रोम के माबलों में देखें, तो यहाँ पर exfoliative toxins release करके, यह involved होते हुए देखने को मि देखेंगे, यह exclusively beta-hemolytic group A streptococcii के द्वारा होता है, और यहाँ पर cellulitis से अलग लगभग वैसा ही presentation होता है, जैसे हम cellulitis को देखते हैं, बहुत मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, तो आप देखेंगे, subcutaneous involvement cellulitis में होता है, उससे उपर के layer तक, dermis के layer अगर involvement है, तो वो erase supplies का होता है, बात समझ पा रहें नहीं, अभी आगे, या पिछले lecture को अगर आप देखेंगे, तो उसमें मैंने इसका concept बनानी की कोशिश किया था, अगर अगले lecture तक चलेंगे, तो वहाँ पर इस चीज़ को अच्छे से देख पाएंगे, जहां cellulitis के margins clear नहीं होते हैं, और वो थोड़ा deeper होता है, deeper side पर होता है, subcutaneous involvement के साथ होता है, वहीं erisoplas के बारे में देखते हैं, कि उसके margin बहुत clear होते हैं, और वो dermal lymphatics को involved करके hardened structure के रुप में देखता है, जिसके margin, चुकि dermal involvement है, बहुत clear cut, आपको reddish ये margins के रुप में वो उभरा हु stephylococcus causes all except, तो इसमें भी देखें, चार option हमारे सामने दीगे हैं, scarlet fever, scarlet fever जो होता है, ये gas के द्वारा होता है, कैसे होगा, ये scarlet fever होता क्या है, इसके बारे में आगे जब हम discuss करेंगे तो उस पर बात करेंगे, steptococcus के द्वारा exclusive leave होने वाले ये problem है, toxic shock syndrome दोनों ही मिल कर involvement होता है, जो staff aureus की वज़ा से होता है, जिसे हम psychosis barbie कहते है, तो ये recurrent chronic postural infection होता है, जो staff के infection की वज़ा से होता है, कारभंकल के बारे में पढ़ी चुके है, toxic shock syndrome के बारे में पिछले lecture में बात हो चुकी है, psychosis barbie के बारे में अभी बता रहा हूं, तो ये तीनों चीजें staff क के द्वारा होती है, इसमें toxic shock syndrome के बारे में अगर बात करें तो ये थोड़ा से इसमें gas भी involved होता है, group A streptokokai, scarlet fever तो अकेले streptokokai ही cause करता है, कैसे cause करेगा इस पर अगले lecture में हम discuss करेंगे, इसमें देखें, एक सवाल और पुछा गया है PGI में, So, पता होना चाहिए, कावासा की disease में भी skin की layer उतरती है, कावासा की disease, इसके बारे में हम बात करेंगे, कावासा की disease, जब हम viral diseases के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पर discussion होगा, इसमें भी de-squamation होता है, scarlet fever में होता ही है, toxic shock syndrome के माबलों में भी होता है, Actually में, कुछ ऐसे exclusive toxins, streptococcus group A, release करता है, जिसकी वज़ा से scarlet fever होता ही, यह pediatrics का topic है, जो toxins की वज़ा से ही होगा, लेकिन यहाँ पर जो माबले होते हैं, वो exclusive इसी के द्वारा release किया जाते हैं, उसमें staff में ऐसा toxins release नहीं होता है, यह toxins, erythrogenic toxins होते हैं, या pyrogenic exotoxins A होते है तो erythrogenic toxins का जब नाम आएगा, तो उसमें हम देखेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ गैस release करता है, वहाँ पर conditions होती है, rashes होंगे, tonsillitis होगा, इस तरीके के माबले के साथ, patient present करते हैं, जो pediatrics में हमें पढ़ने को मौका मिलेगा, इसकालिट fever में triad होता है, rash होता है, tonsillitis होता है, और strawberry tongue fever के साथ present करता हुआ, ये सारी चीज़ें हमें देखने को बिलती है, second day से rashes यहाँ पर fish से downward direction में जाते हुए, tonsils की swelling, fever और tongue इसमें strawberry जैसा दिखने लगता है, ऐसे माबले के साथ present करते हैं, तो ये बच्चों में होने वाली condition होती है, pediatrics का topic है, लेकिन हम यहीं प के सामने objective questions रखने का प्रयास किया है, मैं statis की बारे में अब बात करेंगे, देखें ये surgery का topic है, जिसमें breast में inflammation हो जाता है, इसके भी कुछ तरीके होते हैं, कौन-कौन से तरीके होते हैं, एक होता है, sub-areolar, आप देखें, areola के just नीचे है, इसी तरीके से intra memory भी एक होता है, intra memory होता है, और तीसरा होता है, retro memory, retro memory वाले जो मामले होते हैं, या आप ये समझें, जो हमारी fascia होती है, pectoral fascia, उसके नीच, पीछे की और अगर कोई मामला है, तो हो सकता है, वो bone में infection की वज़ा से हो, या फिर, वो हो सकता है, mycovectrium tuberculosis के infection की वज़ा से, जो retro memory होते हैं, pectoral fas के पीछे के साइड में अगर कोई involvement हमें देखने को मिल रहा है ऐसे मामलों में हम TB के बारे में सूच सकते हैं या फिर osteopalitis के बारे में सूच सकते हैं जबकि अगर यह आगे की और female के breast में आगे की और है सब एरियोलर है या फिर intra memory वाले parts में इस तरीके के absence अगर डेवलप हो रहे हैं तो ऐसे मामले staph aureus की वज़ा से होते हैं और इनमें हमें देना होता है क्लॉकसा सिलिन क्लॉकसा सिलिन ड्रेनिस करके हम क्लॉकसा सिलिन दे करके शो करने वाले staph aureus अब हमारे सामने हैं तो उनको cover कैसे हम कर सकते हैं उसके लेवल पर जब बात करते हैं तो क्लॉकसा सिलिन का नाम आता है वो सारी चीज़ें जब हम फार्मा में चलेंगे तो डिसकस करेंगे मैंने आपको बता है पैनिसलिन जब बनाया गया तो आगे चल करके उसमें बहुत सारी चुनौतिया थी पैनिसलिन के एक्टिविटीज कमजोर होने लगी तो और सारे बनाने की कोशिश की गई खास दोर पर हॉस्पिटल के सेटप में हम देखेंगे MRSA के मामले बहुत ज़्यादा आते हैं मैथिसलिन रेस्टेंट हो चुके Staphylococcus aureus की colonies वहाँ ज़्यादा होती है तो ऐसे मामलों में जहाँ पर हमें रिस्क है हम क्लॉकसा सिलिन देने का प्रयास करते हैं तो देखे यहाँ पर सर्जिरी का यह टॉपिक है जिसमें Inflammation of Breast और वह भी Infective Inflammation है यहाँ पर बच्चे को फीड कराने वाली मदर के सब Arial Rezor में Crackled Nipples के कंडिशन में यहाँ पर Small Abscess बन गया हो इसी तरी किस इंट्रा मेमरी है Breast के भीतर है, Lactation की ज़्यादा मामले इसमें देखने को मिलते हैं इसमें Small Abscess अगर है तो Antibiotics दे सकते हैं, Cloxacillin दे सकते हैं इसे तरी Retro Memory अगर है तो यहाँ ट्यूबर क्लोसिस हो सकता है या Osteomyelitis हो सकता है अगर Intra Memory के मामले हैं तो इसमें तो आपको पता ही है, Large Abscess होने पर In Season and Drainis किया जा सकता है तो यह सारी चीजें Breast का Infection अधिकतर मामलों में, Staff Aureus की वज़ा से होता है अब अगले लेवल पर चलते हैं, Food Poisoning की बात करते हैं मैंने आपको कहा, Staff Aureus से exclusively होने वाली समस्याएं क्या है शोनी की स्टोरी को ध्यान में रखते हुए याद रखे, Amitabh Bachchan अकेले क्या कर रहा है धरमिंद्र अकेले क्या कर रहा है, दोनों मिल करके क्या कर रहा है इस तरीकी की बाते सोचिए फिर कभी सोचिए कि Amitabh Bachchan अकेले फाइट कर रहा है और उस दौरान इनकी अपनी girlfriend तो काम करी रही है हमामालीनी भी पहुँच गई है, सहयोग करने के लिए जो bacterial endocarditis होता है जब bacterial endocarditis होता तो उस समय धरमिंद्र बिलकुल नहीं काम कर रहा होते गैस बिलकुल काम नहीं कर रहा है, यह चीज़े पता होनी चाहिए crystal clear यह इनी सारी चीज़ों पर question बनता है तो मैंने आपसे का hair follicle का मामला, breast का मामला इसके बाद अब हम आपको बताने वाले है food poisoning के मामले तो food poisoning पर देखें, food poisoning में pre-farm toxins होते है जो milk या milk products लेने पर होता है आम तोर पर कोई किसी बच्चे ने गया वो पाइटी में और food poisoning हुआ जिसमें 6 आर से पहले पहले incubation period आपको बताया जाए 6 आर से पहले पहले यहर से बात है इसमें pre-farm toxins होते हैं इसी तरीके के मामले हमें bacillus cirrus के मामलों में भी देखने को मिलते हैं लेकिन दोनों की बीच में differences क्या होता है उस पर पता होना चाहिए दोनों की कहानी अलग हमसे पूछी जाए अगर staphylococcus aureus के toxins की वज़ा से होने वाले food poisoning की बात कही जाएगी तो उसमें milk products या in general किसी food poisoning की बात कही जाएगी जब bacillus cirrus से होने वाले food poisoning की बात कही जाएगी तो उसमें Chinese food का example लिया जाएगा बात याद रहेगा मैंने आपको बता रखा ना कि bacteria के infection करने के pattern में दो तीन तरीके से infection होते हैं एक तो ये कि bacteria खुद वहाँ पहुँचे और अपना infection cause करे ऐसे मामले हम देखते हैं bacteria खुद वहाँ पहुँचती है और localize होकर के वहाँ पर अपने toxins का effect दिखाती है ये तो हो गया enzymes release करके वहाँ पर vascular जो endothelial layers होती है उनको damage करती आस पास के cellular structure को damage करती ये एक तरीका होता है दूसरा तरीका होता है bacteria अपने जगापर रुकी रहती है और ये अपने toxins को release करती रहती है ये toxins जो release किये जाते हैं ये दूर तक अपना effect दर्शाते हैं ये इस पर बात हो चुका है जादा हम discuss नहीं करेंगे यह toxins release करती रहती और इसको detoxify करने के लिए हमारे पास एक तरीका होता है देखे यह दूर तक जा रहा है और यह toxins बैक्टरिया के न रहने पर भी काम करते रहते हैं जाहर सी बात है यह toxins दूर तक जा करके अपना effect दर्शाएंगे और यही वज़ा था कि toxic shock syndrome के मामलों में इन ही toxins की वज़ा से हमें effect देखने के बलते हैं यह वहाँ toxins दूसरे होते हैं यहाँ पर food poison से related toxins की बात अगर हम कर रहे हैं अगर यह नहीं किया जा सके तो इनके करण क्या होता है और वो भी चुकि पहले से बने हुए है इसके कहने का मतलब यह है कि heat करने के बावजूद भी food poisoning का risk यहाँ पर बना रहेगा और वो भी duration क्या है चुकि पहले से toxins हैं तो 1.5 आर, 1 आर, 2 आर की कहानी दी गई रहेगी और उसमें milk या milk product के ingestion की बात कहेंगे, खाने की बात कहेंगे जबकि अगर आपसे बैसलस सिरस की बात करेंगे तो वहाँ पर भी pre-formed toxins होते हैं लेकिन उसमें Chinese food की history दी जाएगी तो चलते हैं देखते हैं यहाँ पर pre-formed toxins हैं, ऐसे मामले बैसलस सिरस में भी देखने को मिलते हैं, mechanism क्या है, pre-formed heat, stable toxins होता है, अगर heat कर दें तो भी यह exotox toxins damage नहीं होते हैं, यह food में पाये जाते हैं और इनकी वज़ा से food poisoning होता ही होता है, तो toxin-mediated diseases जो हमने staff और इसमें पढ़ें, इसे पहले पढ़ा था toxic shock syndrome, इसके अलावा, अगर हम यहाँ पर scalded skin syndrome के मामले को देखें, तो वहाँ पर exfoliative toxins की वज़ा से ऐसा हुआ था, food poisoning के म food poisoning पर बात कर रहे हैं, question aims में देखते हैं, कैसे पूछा गया था, यहाँ पर question इस तोरी के से पूछा गया, the following are characteristic feature of staphylococcal food poisoning accept, तो इसमें कुछ ऐसी story दी गई है, जिसमें कुछ information है, accept की बात कर रहे हैं, बाकि सारे characteristic feature है, optimum temperature for toxin production is 37 degree Celsius, ठीक बात है भाई, normal bacteria जो multiply करेगी, ग बहतर environment चाहिए, वैसे अधिकतर bacteria को भी grow करने के लिए 37 degree Celsius का ही temperature चाहिए होता है, तो वो temperature बहुत सही है, इसके अलावा, intradietic toxins is responsible for intestinal symptoms, तो जो diet के भीतर toxins पढ़ा हुआ है, वही intestinal symptoms के लिए responsible होता है, ठीक बात है, toxin को क्या आप destroy कर सकते हैं, boil करके 30 degree Celsius पर 30 minutes तक, अगर आ boil करते रहें, तो क्या toxin destroy होगा नहीं, यही तो property भी मैंने बता है, heat stable toxins होते हैं, इनका incubation period 1 to 6 hours, बिल्कुर ठीक बात है, यह pre-formed toxins हैं, तो aims में इस तरीक इस question पूछा गया था, यहीं पर देखें एक और question aims का ही, child after consuming food in a party complaints of diarrhea within 1.5 hours, 1.5 hours के भीतर ही diarrhea की complaint बच्चे कर रहे है और उनकी diagnosis क्या बन सकती है, the probable diagnosis, तो यह infection हो सकता है due to staphylococcus aureus, क्यों, क्योंकि यह pre-formed toxins है, अगर यही पर Chinese food की history दे करके हम से question पूछते हैं, तो bacillus, cirrus का भी नाम हम ले सकते थे, तो यहाँ पर देखें, वो option नहीं है, तो हम इसको ले रहे हैं, यही पर streptococcus की बात कर yes, तीसरे option के और बढ़ते हैं, देखते हैं, क्लास्टिडियम पर फ्रिंजेंस, फ्रिंजेंस, फ्रिज, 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 फ्रिज जैसा यह लग रहा है, तो यह gram positive एसलाई होती है, जो anaerobic properties रखती है, इसमें पर फ्रिंजेंस के मामले में याद रखेगा, यह फ्रिज म पर फ्रिंजेंस जो हता है, अपने चार और coating रखता है, और वो आम तोर पर low temperature पर survive किये हुए रहता है, चार और coating होती है, इसपोर जैसी structure रहती है, तो उसमें वो अपने इसपोर की farm में वो पढ़ा रहता है, बाद में क्या होता है, जब उसको reheat करते हैं, तो क्या होता है वो outer covering गल जाती है, गलने के बाद, bacteria बाहर आता है, बाहर आने के बाद, वो multiply करने में थोड़ा समय लगाता है, तो वहाँ पर जो story बनती है, clastidium perfringence में, तो आप से जो clinical cases बोले जाएंगे, उसमें कहा जाएगा, refrigerated food को heat करने के 8 गंटे बाद, lose motion हुआ, ऐसे माम लोकर, diarrhea क condition बना करके अगर आप से पूछते हैं, तो पर fringence, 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 frigid, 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 frigid food में, ऐसे refrigerated food में, अगर आप से कहानी पूछी जारी तो आप उसका example याद कर सकते हैं, time duration क्या होगा, 6 गंटे, 7 गंटे, 8 गंटे की कहानी होगी, उसके बाद, उनको lose motion होना शुरू हुआ था यहीं पर आप देखें, Clostridium Botulinum के मामलो में, Clostridium Botulinum के मामलो में, यह Botulinum के मामले में सेम उसी family का यहाँ पर कहानी है, यह भी gram positive एसलाई है, anaerobic है, लेकिन यहाँ पर जो story होती है, वो pre-farm toxins की वज़ा से होती है, और यह ऐसा pre-farm toxins है, जो diarrhea के बज़ाए constipation कराता है, इ Botulinum का मामला होगा, तो pre-farm toxins है, जो anti-colinergic properties रखता है, इस बज़ा से यहाँ पर constipation की हमें conditions देखने को मिली है, इसके बाद हम बात करते हैं, muscles and bones में, तो हम देखेंगे septic arthritis के मामले, septic arthritis, इसमें क्या होता है, आम तोर पर infection हुआ, suppose that छोटा बच्चा है, जिसमें immunity बहुत strong नहीं है, हुआ यह, middle ear में infection हुआ, वो blood के through, वो घुमता टहलता, joints को involved करना शुरू कर दिया, ऐसे मामलों में कौन से joints ज्यादा involved होते हैं, जो बड़े joints है, knee joints के आसपास के हिससे involved हो सकते हैं, septic arthritis जो term कहा जाता है, वो थोड़ा से misnomer है, आप देखेंगे, वहाँ पर arthritis ब मामले में भी देखते हैं, जिसमें septic arthritis और भी कुछ दूसरे microorganism हैं जो इस तरीके के काम करते हैं, तो इसमें क्या होता है, bacterial colony किसी दूसरे जगाँ पर होती है, वो blood में जब एक बार वो colony एक बार घुमने लगती है, वो दूर तक पहुंचती है, दूर तक पहुंच करके हम most common cause बच्चों में और इडिल्स में देखने को बिलता है, वो staff aureus होता है, हाला कि gonorir के मामले भी हम देख सकते हैं, यहां पर osteomalitis के मामले के बारे में बात करें तो यह infection of bone है, और इसमें जो involvement देखा जाता है, छोटे बच्चों में lower end of femur, और वहां पर यहां पर ऐसे पर ही क्यों, फीमर के lower end पर ही क्यों, ऐसे क्यों होता है, तो उसके लिए आपको एक image बनाने की ज़रूँ है, जिसमें आप anatomy की knowledge और orthopedics की जो समझ है, उसके बारे में देखेंगे, आस्टेमलाइटिस में कहा जाता है, joints के moment में दिक्कत आती है, पेन होता है, और mother कहेंगे क रिस्क जादा होते हैं, तो उसमें blood के त्रहूँ ये घूमता हुआ, मेटाफाइसिस के जोन को involved कर लेता है, कैसे उस चीज़ को एक image बना करके देखते हैं, एक long bone की structure हम बनाने का प्रयास करेंगे, long bones में जो मेटाफाइसिस का जोन होता है, वहाँ पर hair pin loop के जैसे blood vessels पाई ना करें, bacteria अगर इस जोन तक पहुँच गया, तो यहीं पर आ करके फस जाता है, और इस वज़ा से bacteria अगर blood के circulation से आता हुआ यहाँ पर फस गया, इस तरीके से फस गया, तो बाहर निकल नहीं पाता है, और वहीं पर localized infection cause करता है, जो osteomyelitis के रूप में नजर आता है, तो मद चोटे बच्चों में osteomyelitis के conditions के बारे में सोच सकते हैं, तो देखें, यह metafysis को ही क्यों involved करता है, क्योंकि यहाँ पर hairpin-like blood vessels की quailing होती है metafysis पर, और bacteria वहाँ पर फस करके loss करता है, most common cause क्या है, staff aureus होता है, अगर drug abuser, बड़े लोगों में भी यह हो सकता है, जो दिन रात IV drug abuser होते हैं, IV drug abuser में कहीं पर भी, आप देखेंगे, IV drug abuser की वज़े से, अगर bacteria अंदर enter करता है, गंदे तरीके से, आप समझ सकते हैं, drug abusers में, अगर कोई bacteria entry करने के ज़्यादा chances पाती, तो वो pseudomonas होता है, यह सवाल बार बार पूछा जाएगा, IV drug abuser में osteomyelitis हो गया, कौन सा positive isn't हो सकता है, तो वैसे तो in general हम देखेंगे, bacterial endocarditis के मामले में, चाहे osteomyelitis के मामले में, in general, staphylococcus aureus का नाम याद रखना है, लेकिन, अगर हमारे सामने दूसरी कहानी बनाई गई, हमसे बोला गया, कि वो IV drug abuser है, तो वहाँ पर pseudomonas के मामले हमें याद रखने ह हमारे option होगा, तो देखते हैं, IV drug abuser में, pseudomonas, इस देखेंगे, sickle cell anemia के patients में, salmonella की वज़ा से, osteomyelitis होने के chances होते हैं, clinical feature क्या होता है, ऐसे मामलो में, fever होगा, tenderness होगा, absent या reduced limb moments आपको देखने को मिलेंगे, एक और कहानी हम देखते हैं, septic arthritis की, arthritis यहाँ नहीं होता है, misnomer है, infection of joints तक ही focus रखें, यहाँ पर arthritis already stage में नहीं होगा, most common cause यहाँ पर staph aureus होता है, septic arthritis का, young adults में निजीरिया भी हो सकता है, most common root blood के through वहाँ पर bacteria की colony grow करती है, joints पर पहुँच करके, joints जो सबसे जादा involved करते हैं, वो knee joints होती है, यह बात मैंने आपको बताया, और यहीं child है, जो decreased या absent joint moment के साथ आ रहे हैं, जहाँ पर कोई history of trauma नहीं है, ऐसे मामलों में अधिकतर chances किसके हो सकते हैं, septic arthritis के या osteomyelitis के chances हो सकते हैं, इसके बाद, medicine का एक काफी important topic होता है, respiratory infection, जिसमें हम community acquired pneumonia के बात करेंगे, तो यह देखा गया है, आम दोर पर community acquired pneumonia के मामले में, अ बोलों दोस्त नहीं आएंगे, खास दोर पर यहां पर हमारे पास आजाएंगे ठाकुर, ठाकुर कौन, जो हमारे शोली के मूवी में हमारे ठाकुर थे, वो आजाएंगे, आपको पता न, स्ट्रप्टो कोकाई के मामलों में, मैंने आपको बता था, alpha, beta, gamma, तिन तरीके के ह मैंने आपको बताया था, gas, gbs, gcs, इस तरीके से नाम हमने आपके साथ डिसकस के था, आगे फिर हम डिसकस करें, घपरानी की बात नहीं है, वहां पर हमने आपके साथ डिसकस किया है, स्ट्रप्टो कोकस में, alpha, beta, gamma, हिमलिस्स की बात, और मैंने आपको बताया है, alpha में दो नाम आपको याद रखना है, एक, नियमो कोकाई, और दूसरा, विरिडिन्स का नाम याद रखना है, बीटा में आपको याद रखना नाम, GAS, GBS, GCS, GDS, इस तरीके से नाम आपको याद रखना है, मैंने आपको बता था, GAS और ये विरिडिन्स, दोनों को एक दूसरे का boyfriend girlfriend, girlfriend मैंने आपको बताया, मैंने ये भी आपसे कहा कि GAS को आप धरमिंदर के रूप में समझेए, और विरिडिन्स को आप हिमा मालिनी के रूप में समझेए, वहीं, ये जो नियमो कोकाई हैं, फिर इनको क्या नाम दिया जाएगा, ये हमारे हो गए, ठाकुर, तू मेरे अरियस के साथ मिलकर के काम कर रही होती हैं, यानि अमिताब के साथ कुछ मामलों में काम कर रही होती हैं, जिसमें bacterial endocarditis का example मैंने आपको लिया था, याद है न, endocarditis के मामलों में, ऐसे ही अगर अमिताब के साथ थाकुर जी जाकर के मिल गए किसी मामले में, थाकुर जी कि मामले में जाकर के मिल गया यह pneumonia cause कराने के मामले में यानि pneumococcus और staph aureus यह दोनों ही मिल करके community acquired pneumonia cause करते हैं ज्यान रहे हैं छोटे बच्चों में जब कभी भी बात होगी तो हम H. inflangia का नाम लेंगे किसी तरीके के infections में एक छोटा सा hint bacterial infection से related अगर हमें लेना है तो वहाँ पर हम H. inflangia का नाम ले सकते हैं वहीं बड़े लोगों में अगर हमें बात करनी है खास तोर पर pneumonia से related तो वहाँ पर हम बात करेंगे pneumococci की उसके साथ हम जोड़ देंगे staff aureus के बामले को एक बार फिर से हम उसी शोले की image को याद करें जिसमें अमिताब बच्चन हमामाली नी यहां पर देखें और इनके कहानी की बारे में मैंने आपसे कहा कुछ मामलों में ये अकेले काम करेंगे कुछ मामलों में ये अकेले काम करेंगे कुछ मामलों में ये दोनों लड़कियां चुकि कमजोर होती है ऐसा थोड़े दिर के लिए आप कल्प ना करें ऐसा कुछ होता नहीं है लेकिन फिर भी आप ये कहें उतनी ये ठाकुर के साथ, और ठाकुर कौन है? आप समसकते हैं, ठाकुर के साथ मिल करके अमीताब बच्चन क्या करते हैं? निमोनिया कॉज कराते हैं. यहाँ पर देखें यह अभिता भच्छन और यह ठाकुर जी हैं ठाकुर क्या करेंगे यह दोनों मिल करके community acquired pneumonia cause करते हैं छोटे बच्चों में मामला हो तो इंफलेंजा का नाम लिया जा सकता है निमोनिया के मामलों में और यहाँ पर यह सारे मिल करके किसको बरबाद करना चा फीवर होगा प्लडी स्पुटम होगा मल्टपल पैची पल्मनरी इंफिल्ट्रेट्स होंगे और आम तोर पर इसमें blood culture negative हो जाता है ऐसा देखा गया है तो community acquired pneumonia पर आगे जब हम discuss करेंगे निमो कोकाई का example ले करके तो उस समय बहुत अच्छे तरीके से बात करेंगे जब हम ठाकुर की पूरी स्टोरी सुनेंगे जब हम बात करेंगे ठाकुर की बारे में शो लेके तो उस समय हम पूरी पूरी बात करेंगे निमोनिया कैसे होती है medicine का ये topic अधिकतर लेवल पर हम यहीं पर cover करने की कोशिश करेंगे क्योंकि जानना जरूरी है सारा cause तो bacteria का ही होता ह bacteria को जब तक हम अच्छे तरीकिस महसूस नहीं करेंगे तब तक हम medicine के level पर अच्छा command नहीं बना सकते है तो यहाँ पर community acquired pneumonia को level पर हम लोग देखेंगे आगे study करेंगे बाकी आप्था का भी topic हमें याद करना होगा आप्था में bacterial conjunctivitis, conjunctiva में inflammation और उसमें भी acute mucopurulent conjunctivitis का मामले, mucopurulent, pus और mucos के साथ conjunctiva का inflammation जो staph aureus की वज़ा से होता है, most common cause यहाँ पर PGI में पूछा गया है, staph aureus, तो यहाँ पर भी अमिता बच्चन अकेले ही infection काॉज कर रहा है, क्या होगा, आपने कभी conjunctivitis के conditions देखांगे न, आइस से क्या होता है, लगातार watering हो रहा ह inflammation होता है, redness होता है conjunctiva में, inflammation होता है, इसके अरवा, mucopurulent discharge हो रहा होता है, इतना ही नहीं, अगर हम यहाँ पर palpibra के आसपास में देखें, तो इतना यह bacteria की colony को body inflammatory mediators जादस जादा grow न करने पाए, आप redness क्यों देखते हैं, redness कभी भी आप देखते हैं, तो उसकी वज़ जैसे कुछ हमारे cells मरे, कुछ bacteria मरे, जो pus के रूप में नजर आते हैं, mucopurulent discharge का कारण वही होता है, अब यहाँ पर देखें, तो यहाँ पर pseudomembrane का formation होता है, palpibral conjunctiva के साइड में, और जो आसानी से अगर हम हटाना चाहें, तो हटाया जा सकता है, इस तरीके के membranous structures ले बनते हैं, ताकि bacterial colony को और जादा grow करने न दिया जाए, लेकिन अगर clinical presentation में कहा जाए, mucopurulent discharge है, photophobia है, देखने में बहुत दिक्कत होती है, inflammation की वज़ा से, blurring of vision भी होगा, watering भी होगा, color halos भी होगे, तो यह सारी चीज़ें होती हैं, और यह सारी चीज़ें, pseudomembrane conjunctivitis के माबलों भी देखने को मिलेगा, इसमें, staff aureus, staff epidermitis, epidermitis, आपको मैंने बता रखा है न, यह कौन है, इनकी girlfriend है, कौन है इनकी girlfriend, इसके बारे में आपको पता है, जय बच्चन है, epidermitis है, streptococcus hemoleticus, वहाँ पर अगले topic के एक नाम को याद रखना है, यह pseudomembrane conjunctivitis cause करता ह वहीं पर, अगर आपसे कहा जाए, membranous conjunctivitis, तो वहाँ पर आपको corinibacterium diphtheri का नाम याद रखना होगा, corinibacterium diphtheri का नाम याद रखना होगा, streptococcus hemoleticus का नाम याद रखना होगा, अंतर क्या है, अंतर यह होता है कि pseudomembrane और membranous conjunctivitis, और membranous conjunctivitis जो होते हैं, वो lower pulpibril conjunctivitis को involved करते हैं, pseudomembranous conjunctivitis में, जो membrane जैसी structure होती, वो आसानी से pliable होती है, उसको हटाया जा सकता है, पिलेबल होती है, जबकि membranous में उसे हम हटा नहीं सकते हैं, अगर हटानी क्यों कोशिश करेंगे, तो bleeding होती है, इस तरीके से हम एक condition आप थाका यहाँ पर discuss कर ल bacteria, वो bacteria के growth को prove करने के साथ ही पूरे होते हैं, आपके medicine की topic में, जब infective endocarditis के major criteria है, तो उसमें एक criteria यह है, कि आपको inflammatory changes दरशाना होगा endocardium में, वो prove करना होगा, दूसरा condition यह होता है, कि आपका blood culture positive आना चाहिए, staff aureus के लिए, यह दो चीज़ें वहाँ पर measure criteria, bacterial culture positivity भी व ज्याद करेंगे, ज्यादा स्यादा हो तो वैसे हम cover करेंगे medicine में ही, देखते हैं, infective endocarditis को, और हमसे पूछा गया है, blood culture positive in which infection of staff aureus, तो आप देखें, क्या toxic shock syndrome, या फिर four times S, या impetigo, इन सारे मामलों में, toxins की वज़ा से ही यह होते हैं, तो इसमें हमें blood culture positive नहीं मिलेगा क्योंकि toxins की वज़ा से होता है, जबकि infective endocarditis में blood culture positive होता है, यानि bacteremia होता है, तो ध्यान रखना होगा, आपको bacteremia का मतलब क्या होता है, bacteria की presence, जबकि sepsis उसकी वज़ा से वहाँ पर क्या होता है, bacteremia और sepsis की बीच में differences होते हैं, bacteremia, blood में bacteria की presence को prove करना, जो यहा अगर यहीं पर देखें, तो जो TSS हों, या SSSS हों, या impetigo हों, इसमें streptococcal या staphylococcal infections की वज़ा से होने वाले, उनके toxins की वज़ा से होने वाले यह problem होता है, तो इसमें bacteremia नहीं होता है, अब यहीं पर कुछ clinical presentation देख रहे हैं, एक question पूछा गया है, जैसे मैंने आपको शुरुबाती दौर में बताया था न, सब acute bacterial endocarditis किसे कहते हैं, acute bacterial endocarditis कहते हैं, इसमें सब acute में मैंने आपको बोला था कि एक अमिता बच्चन की girlfriend होगी, जो उसी के just बाद आएगी, और एक ऐसा होगा जो धर्मित की girlfriend होगी, थोड़े दिनों बाद आएगी, जो एक साल क drug abuser भी है, और यहां पर endocarditis का most common cause क्या हो सकता है, वैसे, IV drug abuser है, तो हमें यह option, IV drug abuser अगर है, तो ज्यादा option, ज्यादा तोर पर pseudomonas होना चाहिए, ठीक है, यह staff aureus यहां पर हम नहीं कह सकते हैं, confidently नहीं कह सकते, यह pseudomonas की वज़ा से होने वारे IV drug abuser के मामले होते हैं, थोड़ा से ही इसको सही करेंगे, आप, C option इसमें होगा, candida albicans जो होगा, वो endocarditis नहीं cause करता है, यह endocarditis या meningitis जैसे मामले candida albicans से नहीं होते हैं, streptococcus viridens के मामले अगर आप देखें, streptococcus viridens, streptococcus में viridens की बात कर रहा हैं, तो यह hemamalini की identity है, जो oral cavity में पाई जाते हैं, और इनकी वज़ा से सब acute bacterial endocarditis वो भी one year के बाद की हमें clinical presentation में statement मिलेगा, तब यह positive होता है, IV drug abuser है, तो सीडो मुनास होना चाहिए, देखें यहाँ पर, native wall में अगर endocarditis है, तो staff aureus involved करता है, हाला कि यह थोड़ा सा confusion create करने वाले मामले है, endocarditis IV drug abuser के मामलों कुछ जगों पर staff aureus मिलेगा, इसलिए staff aureus को option के रूप में लिया गया है, हाला कि कुछ जगों पर pseudomonas का भी नाम मिलेगा, तो इसमें हम आगे आपके साथ discuss करेंगे, इसको clarify कर देंगे, कौन सा option हम जादा मानेंगे, staff aureus वैसे overall most common cause माना जाता है, अगर late presentation है, late मतलब sub acute presentation है, अगर acute presentation की बात है, तो वहाँ staff aureus या pseudomonas का नाम आता है, pseudomonas को ले करके, यहाँ पर confusion न रखते हुए, overall अगर हम देखें तो staff aureus को ही option के रूप में लेंगे, यह ठीक बात है, अब देखते हैं, सब acute presentation, मैंने आप से कहा था ना, कि prosthetic valve के level पर, prosthetic valve के level पर endocarditis less than 12 months में available, अगर हो जाए, वहाँ पर कोई endocarditis की presentation मिल रही है, prosthetic valve endocarditis less than 12 months के duration में, तो वो staff epidermidis की वजह से होता है, जबकि late prosthetic valve endocarditis, prosthetic valve लगाने के 12 months के बाद, एक साल के बाद, अगर presentation मिल रहा है, तो वो streptococcus viridens की वजह से होता है, यह subacute presentation है, subacute bacterial endocarditis, और इसमें duration का बड़ा importance है, 12 months से पहले है, 12 months के बाद है, prosthetic valve लगाने के, तो इसमें सवाल इसी पर based ins में पूछा गया है, patient with prosthetic valve replacement, and he developed endocarditis 8 months later, अब यहाँ पर सवाल क्या है, इस चीज़ को ध्यान रखे, यहाँ पर prosthetic valve के replacement के 8 महने के बाद यह condition हो रही है, क्य से होता है, तुरंत हो जाए तो staff aureus, वो भी खास तो native valve पर, जो natural valve होते हैं, वहाँ पर यह involved करता है, अगर one year के बाद होगा, तो viridens का नाम हमें याद रखना है, यहाँ पर मैंने आपको बताया था, infective endocarditis के मामलों में, अमिताब का नाम आपको याद रखना है, अमिता वाल्व जो होता है, वो most commonly involved होता है, उसके बाद mitral valve का involvement होते हुए देखा गया है, इस चीज़ को याद करें, अगर आप इस पूरी story को समझने की कोशिश करें, stroke के concept से link करके, तो भी आपको समझ माएगा, medicine का stroke का topic, तो आप देखें, bacterial colony, native valve में जो सबसे जादा involved होने के chances ह होते हैं, वो aortic valve पर होता है, उसके बाद mitral valve पर होता है, अगर ये मामला IV drug abuser का होता है, तो उसमें tricuspid valve के involvement के मामले देखे जाते हैं, इसमें native valve है, involvement तुरंत हो जाएगा, मिस presentation के कुछी दिनों बाद आपको valve के side में colonies होते हुए, develop होते हुए देखने को मिलेंगी, इस image को थोड़ा बड़ा करें, तो यहाँ पर कॉर्डी टेंडिनी जो होते हैं, वहाँ तक ये कॉलोरी का development होते हुए देखा गया है, तो यहाँ पर ये इस लेवल पर कॉर्डी टेंडिनी को involved करते हुए, तक यहाँ पर कॉलोरी टेवलप होती हैं, यह कॉलोरी होती हैं, यह फ तो आप देखेंगे ये कालोरी रिस्की यहाँ पर तो है ही इसके लावा ये स्ट्रोग भी डिवलप कर सकता है अगर इंबोलस कहीं और ब्रेंड में जाकर के लॉज कर जाए तो आप समझ सकते हैं ये कितना रिस्की होता है तो नेटिव वाल्व अगर इंवाल्ड हो रहा है इस तर्के के मामले हो रहे हैं तो इसके लावा इनवाल्ड हों होई है इसके साथ ये इंबोलिस्म की घटनावा के साथ भी जुड़ा होसकता है इसके लिए आप देखेंगे अगर सही तरीके से मैनेज ना किया जाए तो death होना काफी हद तक possible होता है तो आप देखें within days या weeks में death होने के मामले देखेंगा है acute मामलों में ये valve का destruction होता है और emboli कहीं भी जाकर के loss कर सकता है ऐसे मामलों में जो natural valve पर हो रहा involvement है ये staff और ये इसके वज़ा से होता है जबकि सब acute involvement के level पर देखें तो valve तो involved होगा ही उसके आसपास की structure भी involved होगे endocarditis कहने का मतलब आप समझते हैं इंडोकाडियम involved हो रहा है endocarditis के इंडोकाडियम involved हो रहा है साथ ही valve के आसपास की हिससे involved हो रहा है तो सिधे तोर पर ये हम पढ़ते हैं, patho में पढ़ते हैं, हम medicine में पढ़ते हैं कौन सा valve सबसे ज़्यादा involved होता है, तो aortic valve सबसे ज़्यादा, उसके बाद mitral valve IV drug abuser में कौन से valve involved होते हैं, वहाँ पर tricuspid valve involved होने का risk होता है ये तीनों ही चीज़ें exam में हमसे पूछी गई है Dukes का जो measure criteria, modified Dukes का measure criteria क्या है तो इसमें bacteria के colony grow करे, blood culture में, दूसरा valve में इस तरीके के changes और endocarditis के involvement का हमें evidence मिले, ये measure criteria में देखे गया है अगर acute है, तो मैंने आपको बता है, सब acute में क्या होता है, valve का replacement हुआ valve के replacement के एक साल के भीतर ही, वहाँ पर मामला आ गया है तो staphylococcus epidermitis के ये मामले देखने है एक साल के बाद अगर है, तो streptococcus viridens का मामला देखने को मिलता है ये जो मामले है, सब acute वाले, ये low virulent bacteria की वज़ा से है इसमें antibiotics का अच्छा response मिलता है अब vegetation, जो मैंने आपको बता है, जो grow कर रही है, friable है, bulky है, destructive है जो fibrin bacteria और inflammatory cells के collection से बनी हुई है valve कस पर ये देखी जाती है, और ये extend कर सकते है, कार्डी टेंडिनी तक मैंने आपको बता है, जो valve सबसे ज़्यादा involved होते है, वो aortic valve होते है और mitral valve होते है, हलागि कुछ किताबों में आपको इसका opposite भी मिल सकता है तो aortic valve followed by mitral valve, कुछ किताबों में उल्टा मिल सकता है, लेकिन आईवी ड्रग अब्यूजर में अगर आपसे पुछा जाए, तो ये tricuspid valve को सबसे ज़्यादा involved करता है हरिसर में ये aortic valve को प्रिफर किया गया है, अगर आप देखें, anti-microbial susceptibility कैसे डेवलब होती है स्टैफ औरियस में, जो कि काफी important हो जाता है, microbiology के point of view से higher exams में इस पर कई बार question पूछा गया है, तो इस पर भी बात करना ज़रूरी है antimicrobial susceptibility, जो हम यहाँ पर देखते हैं, तो जब हमने पहली बार penicillin की खोज किया था तो उस समय penicillin हम IV root से देते थे, काफी अच्छा response था, syphilis के मामले बहुत बहुतर response वहाँ मिला था first world war के दोरान जो सैनिको के treatment में भी इसका बहुत अच्छा roll रहा लेकिन, bacteria जल्दे जल्दी मारी जाने लगी, penicillin की वज़ा से, तो bacteria में थोड़े changes आए bacteria अब धेरे धेरे अपने भीतर ऐसे changes लाने लगे, जो penicillin की structure को destroy कर सकते थे इसका मतलब क्या हुआ, penicillin कुछ दिनों बाद काम करना बंद कर दिया क्यों, क्योंकि bacteria ने अपने ऐसे structure modify के, जिसमें वो penicillinase enzyme की activities शो करते थे जो beta-lectum ring को तोड़ देते थे, इसके काण penicillin अब काम करता, बंद कर दिया थे सवाल यह है कि इस तरीकी का, जो resistance bacteria में transfer हुआ, वो किसकी वज़ा से हुआ तो आपको मैंने बता रखा, bacteria में एक होता है, main, उसका chromosome होता है, main circular DNA होता है और दूसरा उसी के साथ plasmid होता है, तो इस plasmid में कुछ changes उसने किये bacteria नहीं, जिसके कारण उसने एक नए तरीकी के enzymes बनाना शूर कर दिया, जो plasmid में था, छोटेव में था, छोटू में था, इस तरीकी साब याद रखें थोड़े दिन बात जब हमने ऐसे conditions देखे, जिसमें penicillin का effect नहीं आ रहा है, तो फिर penicillin के structure में बदलाव लाए गया methicillin डेवलप किया गया, क्या डेवलप किया गया, methicillin, जो penicillinase activities शो करने वाले bacteria को भी मार सके ऐसे प्रयास में जो penicillinase, जो नए किसम के bacteria, जो penicillinase release करने लगे थे, उनको भी मार सके, इसके लिए हमने क्या किया, हमने बनाया methicillin, यह अभी भी penicillin के ही structure में बदलाव किया गया था, लेकिन अब यूद बड़े लेवल पर था, इस चीज़ को समझें, इसको एक कह पर दिने बाद, बैक्टरिया फिर बदलाव किया, और अब की बार बड़े लेवल का बदलाव किया, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है, कि अब की बार जो नए बैक्टरिया है, जो methicillin resistant थे, जिन पर अब methicillin काम नहीं करेगा, तो वो बहुत बड़ी तयारी के जो methicillin से काफी हट तक अलग हट करके काम करता है, टोटल हमने जो methicillin के काम करने का पैटरन था, उसको टार्गेट ही नहीं किया, हमने टार्गेट बदल दिया, क्यों, क्योंकि अब methicillin बनाने के बाद उसको भी बैक्टरिया ने खतम कर दिया था, उस पर भी ineffective हो गया जो थे, methicillin कामी नहीं करता था, तो अब हमने टार्गेट चेंज करके वैंकोमाईसिन बनाए, उसके बाद डेप्टोमाईसिन बनाए, उसके बाद लिनेजोलेट बनाए, तो इस तरीके की कंडिशन आया, तो हमने देखा कुछ दिनों बाद बैक्टरिया ने वैंकोमाई ले लेते हैं, और एक सर्कुलर डिने की स्ट्रक्शर ले ले, शुरुवाती दोर में जब पैनिसिलिन का एफेक्ट इसके उपर हुआ, ऐसा देखा गया कि पैनिसिलिन ने इस तरीके के बैक्टरिया को मारना शुरू कर दिया, डैमिज करना शुरू कर दिया, लेकिन पैनि भी तर्चेंजिस लाइए, और मैं आपको नए तरीके के रिस्पॉंस पैदा करने वाले जिन्स की कोडिंग अवलेबल करा देता हूँ, और इस तरीके के मामलों में, अब जिन में नहीं था, उनमें भी कोड पहुँच गया, कैसे पहुँचा, इस तरीके के कोड होने वाले जो इंजाइम्स थे, जो पैनिसिलिनेज थे, ये एज, इंजाइम है, इसने क्या किया, पैनिसिलिन की स्ट्रक्शर को डिस्ट्राय करना शुरू कर दिया, इसके बाद हमने क्या किया, पैनिसिलिन के स्ट्रक्शर में मौडिफिकेशन कर दिया, क्या किया हमने, ह resistance, methicillin के against resistance develop करने के लिए bacteria ने बड़ी तैयारी की, क्या किया bacteria ने, इसके खिलाफ अब bacteria ने नए तैयारी की, उसने अपने main chromosomes के भीतर modification करना शुरू कर दिया, main chromosomes के भीतर modification करना शुरू कर दिया, इसलिए कहा जाता है methicillin का resistance जो develop हुआ था वो chromosomal mediated था किसके mediated था, chromosomal mediated था, यसीधे question के रुप में पूथा जाता, MRSA का जो resistance develop हुआ है, वो किसकी वज़ा से हुआ, chromosomal mediated, जबकि penicillinase जो activities show किया था, beta lactamases जो activities show किया था वो किस से mediated था, वो mediated था, आप image में देख सकते हैं वो mediated थे, plasmid से, इस तरीके से bleeta, lactamases, activities की कहानी आती है, पूरी की पूरी बात आपको समझ में आनी चाहिए, किस तरीके से बैक्टरिया ने अपने survival को आसान बनाया, कुस दिनों बाद क्या हुआ, methicillin के लिए जो resistance आया, तो हमने नए target बनाया vancomycin दिया, vancomycin भी कुस दिनों बाद काम करना बंद कर दिया, तो हमने totally नए serious target बनाने शुरू कर दिया जिसमें हमने deptomycin डेवलप किया linazolid हमने डेवलप किया, और उसके द्वारा हमने वरसा को कवर किया, देखते हैं इसकी कहानी, staphylococcus aureus के मामलों में, कुस दिनों बाद क्या हुआ penicillin के लिए resistance डेवलप हुआ, क्या हुआ beta-alactamases या penicillinase activities दर्शानी की वज़ा से, यह हुआ क्या था, इसमें दो तरीके से यह अपने एक special genes को transfer करने लगे, जो beta-alactamases activities दर्शाते थे, यह plasmid के माध्यम से transfer किया जाते थे किसके दोरा, plasmid के दोरा transfer किया via transduction, यह question पुछा गया है via transduction यह produce करते थे अब ऐसे मामलों में, penicillinase activities दर्शाने वाले bacteria को मारने के लिए, नया penicillin बनाना पड़ा methicillin बनाना पड़ा, next trip जो बनाना पड़ा penicillinase resistant activities के लिए, वो methicillin बनाना पड़ा, अब इसमें भी कुछ दुनों बाद methicillin के लिए resistance आना शुरू हो गया खास दौर पर hospital के आज सपास, जो bacteria होते हैं, वो तमाम तरीके के infection के साथ आने वाले patient के साथ जुड़े हुए होते हैं, और आज के डिट में hospital setting में सबसे जादा हम MRSA के मामले देखते हैं, तो होता कि hospital setting में इस तरीकी के मामले जो आते हैं वो MRSA के देखने को बिलते हैं तो methicillin जो रिजिस्टेंस डिवलप हुआ उसके कारण हुआ क्या, क्या पूरी तरीके से bacteria ने क्रोमोसोम्स के भीतर बदलाव लाते हुए penicillin जहां भी जूड़ता था या methicillin जहां जूड़ सकता था वो structure ही बदल दिया पेनिसलिन या methicillin तक क्या हुआ पेनिसलिन के बाद जो methicillin आये ये penicillin binding site पर ही जाके काम करते थे बात समझ रहे हैं अब bacteria ने क्या किया उस penicillin के binding site को ही change कर दो पहले तो ये था कि बैक्टरिया ने penicillinase activity शो किया फिर methicillin को बेकूप बनाने के लिए उसने banding का site ही छोड़ दिया अब methicillin करे तो क्या रहे क्या तो अब हमने नए सरीय से बनाना शुरू किया vancomycin vancomycin का target ही penicillin binding site नहीं था वो किस तरीके से काम करता है इसके बारे में हम pharma में बात करेंगे तो methicillin resistance जो MRS से develop हुआ थे इस पर question पूछा जा गया है उसमें कैसे हुआ penicillin binding proteins की structure ही बैक्टरिया ने बदल दी इसके बाद यहाँ पर जो MRSA की property इस तरीके से जो आई थी वो chromosomal mediate थी plasmid से mediate नहीं थी MRSA के मामले जो थे वो chromosomal mediate थे याद रहा है इसके लिए अब vancomycin बनाए गया vancomycin cell wall inhibitor तो है लेकिन उसके काम करने का तरीका penicillin binding protein से बिलकुल अलग होता है कैसे होता है जब हम pharma में चलेंगे तो इसके बारे में बात vancomycin पूरी तरीके से cell wall के synthesis के inhibition के मामले में penicillin के site का इस्तेमाल बिलकुल नहीं कारता है इस वज़ा से vancomycin success रहा है लेकिन कुछ दूने बाद करता तो यह भी cell wall पर ही काम था इस वज़ा से बैक्टिर ना फिर से अपने cell wall के बनाने के process को change कर दिया फिर अब हमारे पास तरीका बच गया कुछ ऐसा किया जाया जिसमें हम मदद अलग तरीके से लें हम cell wall के synthesis के मामले को छोड़ ही दिये हमने MRSA के मामले में VRSA के मामलों में नए target set किये कैसे नए target set किये यह हम फार्मा में जब चलेंगे तो बात करेंगे यहां पर देखे MRSA के बाद vancomycin आया सवाल देखते हैं कुछ नीट में पूछा गया question which of the following is not mechanism for resistant to MRSA तो क्या MRSA के मामले में रेस्टेंस chromosomally mediated होता है बिल्कुल सही बात है यह alteration in PBPS penicillinase penicillin binding proteins के जो site होते हैं वहाँ पर alteration की वज़ा से हुआ बिल्कुल सही बात है ऐसे ही तो हुआ था MRSA के मामले में रेस्टेंस अब यहां पर कह रहे हैं MRSA resistance is absolutely beta lactam is independent नहीं कई बार यह dependent भी होता है intrinsic resistance is known तो यह भी बात ठीक है यहां पर normal penicillin binding proteins के site पर modification करने की वज़ा से ऐसा हुआ तो यह थोड़ा सा fact-based था जिसमें कई बार question जो हम से पूछे जाते हैं वो information-based होते हैं अगला NEET में इसी से थोड़ा से बहतर question पूछा गया था कई बार fact-based information होती है एक question यह पूछा गया था all of the following are true about methacillin resistance in MRSA तो इसमें पहला option था resistance produced as a result of altered PBPS यह बात बिल्कुल ठीक है इसी की वज़ास तो हुआ था resistance may be produced by hyper production of beta lactamase बिल्कुल ठीक बात है कुछ मामलों में ऐसा देखा गया तभी तो हमने पिछले question में देखा था क्या यह बात सही हो सकता है नहीं यह बात तो गलत है यह chromosomal mediated होता resistance may be missed at incubation temperature of 37 degree during susceptibility testing यह information है जिसको याद कर लेना है यह सही statement है हमें मिल गया C option और कई बार हमें objective questions देखते सबें general information पर focus करना चाहिए कौन सा general information गलत लिखा ले तो उसको exclude करके हम पता कर लेते कौन सा option इसमें टिक करना है तो जैसे आप देखें यहाँ पर C option बाकी सारे information ठीक है इसको एक बार read कर ले यह basic facts हैं जो नीट में कई बार पूछ लिया जाता है एक और question देखते है ठीक बात है यह तो पहला statement हमने देखा यही तो होता है methicillin का resistance PBPS में बदलाओ की वज़े बिल्कुल ठीक बात है और यहाँ पर information hospital strain mostly produced type D penicillinase नहीं है type A penicillinase वो release करते हैं इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं कहा जा सकता है penicillinase के total 4 type पता चले है जो कि hospital strains में type A सबसे common होता है यह fact based information है बार बार पूछा जाए कभी संभावना तो नहीं लगती है और ऐसे माम लोगें सिर्फ मैं यह question इसलिए दिया हूँ C option में गड़बर लग रहा है तो इस आधार पर आपने इसको tick कर लिया इसके बाद क्या होता है यहाँ पर treatment of staphylococcus aureus के मामले को देखते हैं तो यहाँ पर सिधे तोर पर आपको इस तरीके से समझना है यह basic facts है अगर आप चाहते हैं तो शुरुवाती दौर में penicillin sensitivity test कर लीजे penicillin काम करेगा या नहीं करेगा penicillin काम करेगा तो ठीक है अगर वो नहीं काम करता तो methicillin के level पर देख लीजे methicillin काम करेगा या अगर उसके लिए resistance है तो फिर MRSA के मामले में आप vancomycin चूज कर सकते हैं VRSA तो नहीं है VRSA अगर है तो आप deptomycin के level पर जा सकते हैं अब यह पूछा जाते है deptomycin क्या इसके पहले नहीं यूज कर सकते हैं कर सकते हैं आप चाहें तो MRSA पर भी यूज कर सकते हैं ठीक है methicillin के sensitivity है methicillin यूज करिए उसकी resistance है तो आप vancomycin यूज करिए vancomycin के लिए resistance है तो डeptomycin ही आप यूज कर सकते हैं इस तरीके से आप आगे बढ़ सकते हैं यहाँ पर फार्मा में जब हम चलेंगे तो देखेंगे किस तरीके से target बदलते चले गए और हमने नए नए cell wall synthesis को खत्म करने वाले या बैक्टरिया को उसके बाद भी kill करने के और नए नए तरीके भी चूज की हमने देखा बैक्टरिया को मारना है तो क्या जरूर थे किवल cell wall को focus करें हम कुछ और भी focus कर सकते हैं हम plasma membrane को target कर सकते हैं हम कोशिच कर सकते हैं उसके nucleus के भीतर changes करने की उसके DNA gyreses में उसके जो DNA के multiplication की जो process है उसमें changes कर सकते हैं इसके लावा जब वो protein बनाने के प्रक्टरिया में participate करें उस सब हम changes कर सकते हैं उसके metabolism को break करके हम bacteria को मार सकते हैं तरही के से क्या हुआ पेनिसलिन जो cell wall की synthesis पर से focus था हम bacteria की पूरी-पूरी metabolism को उसके multiplication को उसके cell membrane की structure को सब कुछ करीब से सबसंद गये तो हम और बहतर antibiotics डेवलोप करना शुरू कर देए और यही वज़ा था कि जब पेनिसलिन के बाद methicillin आया पेनिसलिन के बाद vancomycin आया तो वहाँ तक vancomycin तक हम cell wall को target करते थे बाद में चला पता चला कि यार यह तो गड़बड करता है जा रहा cell wall की कहानी में यह बार बार हमें बेकुफ बनाता चल जा रहा bacteria तो हमने क्या कि है target फिर फर्दर बदल दिये और linazolid और deptomycin जैसे नए drugs लाए जो नए तरीके से काम करते हैं कैसे काम करते हैं वो अगले lecture में जब हम चलेंगे pharma में तब बात होगी pharma का एक fact जो penicillin के point of view से आपको जानना चाहिए penicillin केवल और केवल gram positive को target करते हूँ और वो भी cell wall की synthesis को inhibit करने के प्रयास में बनाने का प्रयास किया गया था cell wall की synthesis को inhibit करने के लिए MRSA के बाद vencomycin लाएगी यह करता कैसे है देखें यहाँ पर और किसके लिए काम करता है यह glycopeptide antibiotics की category में आता है यह trans glycosylase enzymes को inhibit करता है यह trans glycosylase enzyme होता क्या है और कैसे cell wall की synthesis में इसका अपना importance होता है इसको हम बाद में आपके साथ discuss करेंगे आपको यहाँ पर पढ़ने का मौका में लेगा लेकिन अभी सिर्फ इतना focus करें आप कि यह streptococcus viridens के लेवल पर यह यह कहले ग्राम positive के लेवल पर काम करता है और इसे अप IV root से देते हैं oral इसका कोई रोल नहीं है bacterial cell wall की synthesis को inhibit करता है यह काम कराया जाता है एक और जगह पर इसका इस्तेमाल होता Clostridium difficile के मामलों में जहां pseudomembranous colitis का मामला हो वहाँ पर हम local action जब चाहते हैं तो vancomycin का इस्तेमाल करते हैं इसके बारे में आगे हम discuss करेंगे anaerobic conditions में Clostridium difficile के वजह से होने वाले pseudomembranous colitis को cover करने के लिए हम यहां पर oral root के लिए हम prefer करते हैं pseudomembranous colitis के मामले को question पूछा गया इसलिए आपको दियाद रहना चाहिए वैसे यह आम तोर पर IV root से ही दिया आया था एक मात्र oral condition है वो pseudomembranous colitis को ठीक करने के मामले में vancomycin करता क्या है glycopeptide antibiotics की category है silval को inhibit करता है लेकिन उस जगा पर जाकर करके नहीं जहां penicillin banding protein का जो site होता है उस site पर नहीं यह transglycosilase activities को inhibit करके यह होता क्या है इसके बारे हम आगे बात करेंगे इसमें vancomycin का अगर कोई दूसरा भाई बंधू आपसे पूछा जाए तो उसकी category में आपको टीको प्लैनिन का नाम याद रखना है